तो विदान सभा चूंटणी मां प्रचा टॉप गियर मां पहुंची गयो छे। चूटडी जंगमा जामयो प्रचार पार पर पलटवार कौन कौना पर पड़शे भारे तो विदेपार कहेछे आ मोंदीने दे आपा संथा जांठी भारेुथ बोधी मोदी ना स्वां ठांधी ओंडेकै अमरीकार जुआ हई अधर कार जो गोजी निगत तो कांचि आजे के अधर कि अधर इवागा अधर करणा जो वुद्या करें जो टो ने सेमाल रिवाद करना मानी पोर्काप्र रापाव पाला है मिशन छे गुजरात मां रैकोर्ड ब्रेक बैठा को मेलवी जीत आखो मां छे मतदारों नो मिजाज पारक्वानी निरिक्षक शक्ती जुबान पर छे कॉंग्रेस अनिगांधी परिवार पर आकरा प्रहार कि जेमने भारतनी जनताए पदपर्थी हटावी दिदा जे एवा लोको पद माटे यात्रा करी रहाए थे पद माटे यात्रा करे तो लोगसाहिमा करे परंतु जेमने गुजरात ने तरस्यू राख्यू जेमने गुजरात माँ माँ नर्वदा ने आवती रोकवा माटे चालिस चालिस वर्थु दी कौट कचेरियो करी एवा नर्वदा विरोध्यना खबे आहाथ मुकी ने पद माटे यात्रा करवा वाडावो आग गुजरात नी जनता तमने सजा करवानी चे सजा विधान सभा चूटणे मा नरेंद्र मोदी जन्जावाती प्रचार करी रहा चे प्रचार मा नरेंद्र मोदी कौंग्रेस अने घांधी परिवार ने आडे हाथ लेवानी कोई तक नती छोड़ता प्रचार मोदी को उसकी अकात दिखा देंगे अरे माबाप तमें तो बदा राज परिवारों जो उन्तो एक सामान ने परिवार नू संतान जो मारी कोई ओकात न जी बापा तमें मारी ओकात देखार वानी हो राहुल गांधी नी भारत जोडो यात्रा मा राहुल गांधी साथे मेगा पाट कर देखा था नाम लिधा विना नरिंद्र मोधी ये राहुल गांधी पर प्रहार करया भाजप नरिंद्र मोधी ना चहरा पर मत मांगी प्रचंड विजय नी आशा राहुल गांधी पन भारत जोडो यात्रा वच्चे अटकावी भाजप ना विजय रतने अटकाव वा मैदान मा उत्री गया छे गुजरात्मा आदिवासी मतदारों कॉंग्रेस ना परम परागत मतदारों रहा छे त्यारे आदिवासी मतदारों ने रिजवा माटे राहुल गांधी नी सभा सूरतना आदिवासे विस्तार गणाता मांडवी अने महुआ तथा आसपासना विस्तारों ने जोडी ने योजवा मावी राहुल गांधी ये सभा संबोध ता भाजप पर आदिवासी पर अन्याय नुआरोप लगावयो कॉंग्रेस अत्यार सुधी साइलेंट मोड मां जोवा मरती हती त्यमच दिगज नेताओ प्रचार मां देखाता नौता चूटणी ने हवे 10 दिवस नों समय बाकी छे त्यारे त्यमना दिगज नेता राहुल घांधी पन रौन मैदान मां उत्री चुक्या छे हवे जोवु रहु मतदारोंने रिजवा मां कौन रहे छे दमदार भारतिय सेनाना सत्तत युद्धा भ्यासी पोतानी ताकात ने चकासी रही छे रतने वधू सुद्रढ बनावी रही छे राजस्थान ना बिका नेर्वा सेना शत्रु नास नामनों युद्धा भास करी रही छे जमा सेनानी अलग अलग ठुकडियों तालमेल बैसाली दुश्मन ने मात अफ़ानी प्रैक्टिस करी रही छे विस फोटो थी धन धनी ओठ्यू राण आर्मी अने एरफोर्स नू जॉइन्ट ओप्रेशन रणमा सेनानो युद्धा भ्यास शत्रु नास युक्रेन अने रश्या वच्चे युद्ध पची भारतिय सेना पुताना त्रोने फॉर्मेट ने वधु धारदार बनावाना मूड माच्छे आर्मी अने एरफोर्स नने नौसेनाना जॉइन्ट एक्षन थी दुश्मनने तबाह करवानी योजनाओ पर विशेश काम थेई रहुछे बीका नेरमा महजन फिल्ड फाइरिंग रेंज मा शत्रुनाश युद्धा भ्यास नो उद्धेश पन आज नजरे पड़ियो आर्मी अने एरफोर्स ना जवानों ए साथे मली ने करयो युद्धा भ्यास T90, T72, K9 व्रज, सारंग, एर डिफेंस गन, सुखोई, अपाचे, रुद्र, रण मा जोवा मली भार्तिय सेनानी ताकात युद्धा भ्यास मा शरुआत मा बैह हेलिकॉप्टर युद्धना मैदान मा वनेली दुश्मन नी चौकियों नी ओलक करवानों प्रयास करयो जेरे बैह हेलिकॉप्टरों ए कमांडू अने तमना श्रस्त्र सरंजामने फिल्ड मा उतार्या अभ्यास दर्म्यान चेतक हैलिकॉप्टर थी पण जवानोंने मैदान मा उतार्वा मा आव्या उपरांत रुद्र हैलिकॉप्टर अने अपाचे हैलिकॉप्टरे 20 मिलिमीटर गण थी फायरिं करयो अपाचे हेलिकॉप्टरे दुश्मन ना विस्तार मां मिसाइल छोड़ी शत्रुना श्युद्धा भ्यास मां मल्टी बेरल रॉकेट लॉंचरे पन कमाल देखाडी सेनानी T90, T72 अने के नाइन टेंको ये पढ़ दुश्मन पर दारुगोला छोड़्या अप्रेक्टिस दर्म्यान वायू सेनाय पन सुखोई विमानों नू शांदार प्रदर्शन करयो एशियानी सौथी मोटी फाइरिंग रेंज मां इंडियन आर्मी अने एरफोर्स ना हतियारों नो भरपूर उपयोग थयो अटेंग को जी अरे मैदान मा उतरी तो तेमने फिल्ड सपोर्ट देवा माटे एरफोर्स ना फाइटर जेट्स देनाद करवा माव्या फाइरिंग रेंज मा रण मा दुश्मन आड़ाओ बनावा माव्या था बनने फोर्स ना जवानों ए परस पर ताल मेल थी आड़ाओ ने नेस्तो नाबूत करया समय अने अड़ाओ पर सचोट वारना वखान थया जमीनी अने हवाई हुमला मा जवानों ए जबरदस्त जुस्तो बतावयो आयुद्धा भ्यास मा सवारे दस थी बार वागया सुधिमा एक पची एक विसफोटो थी रण प्रदेश धन धनी उठ्यो फाइटर प्लेन पुता नस्तले थी उड़ाबाद थोड़ी ज सेकंडो मा दुश्मन ना डाव पर पहुँचता आने हुमलो करी गायप थे जता तमनी पाचल विसफोटो नो अवाज आने रण मा उड़ती आ धूल जजजो अमरती रशिया आने यूकरेन ने ध्यान मा राकी आयुद्धा भ्यास मा आर्मी इंटेलिजन्स ने पन केंद्र मा राकपा मा आवियो दुश्मनना अड़ा क्यां छे अने त्यां केविरी ते वार करी शकाय गुप्त सूचनाओन आधारे हुमला करवा मा आविया बन्ने फोर्स वच्चे समन्वै आयुद्धा भ्यास नी विशेष्ता रही सप्त शक्ती कमानना आदेश मुझब थैला आयुद्धा भ्यास मा नव सेना नी खोडतो जुवा मली पन सेना नव सेना साथे पन दर्यामा भ्यास करी रही छे भारतिय सेना सतत आवा युद्धा भ्यास थी पोतानी शक्ती चकासे छे अनि तैने वधू सुद्रण बनावे छे श्रद्धा माडर केस मा पोलिस खुर्ती कडियों श्टोती रही छे तिवा मा श्रद्धा नम्बित्रों लजीक ना लोकों आवी रहा छे चोंकावनार निवेदनों आफ्ताबनी कुरूरता नी बहार आवी रही छे कहानी जला दबाया गया था जिसके मज़े से वो अपने आपको वो घर से बचा के बाग्या ही थी अफताब इतना वॉयलिट हो सकता है कि वो सकत नो करते है आज रात को मैं इसके साथ धर पे रही तो यह मुझे मार टालेगा एसा भी जगड़ा हुआ है उनके भी अफताबना दर एक गुनाना साक्षी हवे दर एक गुनानो थशे फर्दाफाश पहला दोस्ती पची प्रेब पची मार पीट अने पची मर्डर बाद करवामा आवेली हैवानियत पोतानी गल्फ्रेंड नी हत्याना आरोपी आफताबनी हैवानियत नी यादी दर एक बदलाता दिवसे लांबी थई रही छे भले पोलिस हजू श्रद्धाना मृत देहना टुकड़ा शोध्वामा लागी होई पण श्रद्धाना दोस्तो आफताबना गुनाओनी यादी खोली नाकी छे श्रद्धाना जिटला पन दोस्तो सामे आव्या चे तेमा दर एक खूनी प्रेमीनी कहानी कही रहा चे तेमा एक वस्तू चे जे बधाने खबर पड़ी चे अनि ते चे श्रद्धा साथे मार पीट ते हैवानियत जे दिवसे दिवसे श्रद्धा साथे थती हती श्रद्धाना जे दोस्तो आजे दावु करी रहा चे तेने सामभ़या पची कोईने विश्वास नती थाई रहो के जे व्यक्ती श्रद्धाने प्रेम करतो हतो ते जे तेनी साथे आवु करी दैशे श्रद्धाना दोस्तों एक खोल्या राज आफ्ताब ना कर्टुतों नो पर्दाफाश आफ्ताब नी कर्टुतों नो थशे हिसाब श्रद्धाना दोस्तों नी पोलिस हवे पूच पर अच करे रही छे जे थी प्रेमना नाम पर श्रद्धा साथे जे करवा मा आवियो तैना पर थी पढ़दो उठी शके श्रद्धाना पूर्व मैनेजर थी लई तैना दोस्तों किटलाएं लोकों नी पूच परच थाई श्रद्धाना दोस्त गौडविन साथे पूलिसे चौकल लाग पूच परच करी पूच परच पची गौडविन ने कहूँ के डिसेंबर 2020 मां आफ्ता बे श्रद्धा साथे मारपीट करी हती तेनु गडू पन दबाववानों प्रयास करी हतो ते आफ्ताब थी बची ने तेनी पासे पहुंची हती गौडविन ने पूलिस को लिखित में अपना बयान दर्ज करवाया है गौडविन ने ये दावा किया है कि वो श्रद्धा का कभी दोस नहीं था श्रद्धा जिस कंपनी में काम करती थी उसमें उसका बड़ा भाई काम करता था बड़े भाई के कहने पर ही उसने श्रद्धा की मदद की थी श्रद्धा को पहले तुलिंस पोलिस्टेशन ले जाकर NCR दर्ज करवाई थी उसके बाद उसे अस्पताल में भरती कराया था गौडविन ने ये भी दावा किया है कि आफ्ताप के आत्मत्या की धमकी देने के बाद श्रद्धा ने अपना लिखित बयान वापसे लिया था श्रद्धा ना दोस्तोज नहीं पन श्रद्धा जे कमपनी मा काम करती हाती तेना पुर्व मैनेजर करण भरी नी पन पोलिस से पूछ परज करी करण नुमानिये तो थाने नी एक कमपनी मा आठ नव महिना श्रद्धाए काम कर्यों करण ए पोलिस ने कहु के नवेंबर 2020 मा पहली वार श्रद्धाए घरेलू हिंसानों उलेक कर्यों हतो तेने एक फोटो पन मोख लेहा तो आफ़ता बे तेने मारी हती तो उसके साथ में खाता पाई हूँ थी तो परजद्धा ने रिपोर्ट किया था वह उसे रेस्क्यू करें उसको जल्दी से अपने साथ ले जाए ने तो फिर उस रात आफ़ताब इतना वॉयलिट हो सकता है कि वह उसा कतल पर दे तो यह बड़ सुनने में आ थे अब से मिले थे और आफ़ताब एक पोकर फेस की तरह था मतलब इसको देखकर आप बिल्कुल अंदेशा नहीं कर सकते कि इंसान वाकी में है कौन जो इंसान एक्सप्रेसिव होता है आप उसके हाव भाव इसके बातों से जान सकते हैं कि वह कैसा गटित्व है लेकिन जो इ जो पकवासी कहानी है बताए जा रही है इसको एंगल जोड़ा जा रहा है एक अलग तरीक से गुमराह किया जा रहा है मेरे खैल से सबी लोगों को यह हूँ ही नहीं सकता मुम्किन ही नहीं है हम बच्चे थोड़ी जो हम कोई सीरीज देखेंगे हम इतना इंफूएंस हो ज जिसके विसे उसको उसके मुमेंट्स करने में चलने में उठने बैठने में और गर्दन का मुमेंट करने में मुश्चिल हो रही थी श्रद्धा पोताना पर थैला अत्याचार ने कहवा माटे डिसेंबर 2020 मां हॉस्पिटल मां भरती थाई हती त्यारे पन आफ्ता परचायानी जैम तैनी साथे हतो दोस्तों नी आजबानी श्रद्धा केस मां महत्वपोर्ण कडी साबित तैशके छे पोलिस पन हवे दोस्तों ना निवेदानों नौन्धी रही छे जेती असली गुनेगार ने सजा अबावी छके रश्यानी युकरेन युदवर्चे एक मोटो दाओ सामयावर्चे आदाओ छे के एक एवा खतरनाक बॉमनों जेमाना से वरार मा फेर विर शके छे जद दता जो ये के रश्या आए युकरेन पर हुमला माटे आप्रकान बॉमनों उप्योग कहरिते शरू करी दो छे युकरेन ने वराल मा फेरवानी तैयारी रश्या कर्शे वराल बॉम्बनों उप्योग युकरेन मा सौथे मोटी तबाही नू काउंडाओ रश्या युकरेन युद्ध मा तमे हतियारों नो डर जोयो रश्या युकरेन युद्ध मा तमे मिसाईलों थी बरबादी जोय रश्या युकरेन युद्ध मा तमे तोपोना गोडा थी तबाही जोय पण हवे एक रिपोर्ट सामे आवयो छे जे आना थी पण वधु तबाही मचावी शके छे एवी तबाही जना पुरावा शोध्वा पण मुश्केल थे जशे दावो करवा मा आवी रहो छे कि तेना उप्योग थी मानस वहनो टैंक बधू जब वराल बनीने गायप थे जशे इटले रश्या युकरेन युद्ध हवे वधू खतरनाक थवानू छे कहवा मा आवी रहो छे कि रश्या युद्ध खतरनाक बउम्बनों उप्योग करवा जए रहो छे जे थोड़ी सेकंडो माज मानस ने वराल बनावी दे शे आ बउम्ब अंगे दावो करवा मा आवे छे कि मानस वराल मा फेरवाई जशे बंकर औने टैंक पन राख बनी जशे कहवा मा आवी रहो छे कि आ एवो बउम्ब छे जे विस्पोट साथे आग आग आके छे जेना कारणे मोटा मोटा हतियार औने मानस पलवार मा वराल मा बदलाई जशे विस्पोट साथे एटली गर्मी पैदा थाई छे कि बधूज बढ़ी ने खाक थे जाई छे एटली आ बॉम्ब थी कोई सैनिक ने निशान बनावा मा आवे तो त्यानू हाड़ पिंजरज बच शे बाके नू शरीर खाक थे जशे अमेरिका आ प्रकारना बॉम्ब ने पूर मैंस न्यूक एटले के पूर मैं न्यूकलियर वेपन कही चुक्यों छे जैने थर्मोबैरिक फ्लेम थ्रो कहवा मा आवे छे एटले आग औक तो दानाव एटले एवू हतियार जे ब्लास्ट साथे एटली गर्मी पैदा करे छे जैनाती बधूज बढ़ी ने तबाह थे जाए कहवा मा आवे छे के आ बॉम्ब फाटे छे तो तेमाती बहूज प्रचंड शौक वेव पन निकले छे रश्या पासे आवोज TOS-1 थर्मोबैरिक फ्लेम थ्रोवर हतियार होवानों दावो छे जे एक आर्टी लरी थी चालतू हतियार छे जने रॉकेट लॉंचर नी मदद थी पन फेंकी शकाई छे आ हतियार नी रेंज 10 किलोमीटर के हवा मा आवे छे जे विस्पोर्ट साथे 3000 डिग्री सेल्सियस गर्मी पैदा करे छे आज कारण छे के आ बॉंब ज्यांपन पड़े छे त्यां दरेक वस्तू वराल बनी जाए छे केहवा मा आवे छे के आ बॉंब ना उप्योग साथे 1000 फुटना विस्तार मा कशुज नती बच्चतू इटले मात्र हुमलो थाई छे पन कोई पूरावा नती मलता आ युद्धमा सौथी घातक हतियार केहवा मा आवे छे जैने रश्यानी सेनाए तैनात कर्यो हवानों दावो थाई छे साथे रश्या आने इराने नवी चाल चाली छे